नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Himindia education चैनल पे। दोस्तों एक बार फिर से Himindia education आपके लिए वेरियस जॉब से रिलेटेड अपडेट लेके आया है। इस वीडियो में हम लोग जो है आपके साथ टोटल 10 नोटिफिकेशन शेयर करेंगे, जिसमें कि अलग-अलग कैडर के लिए जो है हिमाचल प्रदेश में जॉब से रिलेटेड ओपनिंग हुई है। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि जितने भी एस्पिरेंट हिमाचल प्रदेश में जॉब की तलाश कर रहे हैं उनके तक ये वीडियो पहुँच सके। पहली नोटिफिकेशन की बात करें तो पहली नोटिफिकेशन जो है नाइलेट शिमला की तरफ से जारी की गई है, जिसमें कि इनकी तरफ से जो वैकेंसीज आउट की गई है वो टोटल 8 कैडर्स के लिए जो वैकेंसी आउट की गई है, जिसमें कि computer operator, data entry operator, clerk, accountant, sanitary supervisor, junior engineer, state coordinator और अर्बन प्लानर की वैकेंसीज रहेगी। सैलरी स्ट्रक्चर को आप इस वक्त स्क्रीन पे देख सकते हैं और नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है इसके बारे में भी आप जानकारी ले सकते हैं। अगर आपको इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या रखी है उसके बारे में जानकारी चाहिए तो आप हमारे फेसबुक पेज Himindia education पे विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे हमने इसकी कंप्लीट पीडीएफ जो है आज सुबह अपलोड कर दी है। तो ये पहला अपडेट था। इनकी सिलेक्शन जो है दोस्तों डायरेक्ट इंटरव्यू के माध्यम से होगी और इंटरव्यू की डेट जो है आप अपनी स्क्रीन पे इस वक्त देख सकते हैं। अगले अपडेट की तरफ चलें तो अगला अपडेट जो है एम एस एमको इंडस्ट्री शिवापुर मुबारकपुर, जो कि हिमाचल प्रदेश के जिला ऊना के अंब में स्थित है, इनकी तरफ से जारी किया गया है। 16 सितंबर 2023 को जो है उप रोजगार कार्यालय अंब में जो है इनकी तरफ से कैंपस इंटरव्यू का आयोजन करवाया जा रहा है, जिसमें कि क्वालिटी कंट्रोलर की 2, लेथ मशीन की 5 और हेल्पर फिटर की 2 वैकेंसीज आउट की गई है। सैलरी जो है क्वालिटी कंट्रोल के लिए 13,000 से 15,000 और लेथ मशीन के लिए 12,000, हेल्पर फिटर के लिए जो है ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपये सैलरी दी जाएगी। क्वालिफिकेशन आप इन पोस्टों के लिए देख सकते हैं स्क्रीन पे कि क्या किस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन जो है इनकी तरफ से मांगी गई है। तो जितने भी एस्पिरेंट है वो अपनी जिला रोजगार अधिकारी अक्षय शर्मा ने जो इनको बताया है कि वो 2 पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो और मूल प्रमाण पत्र, अपना बायोडाटा कॉपी अनुभव के साथ लेकर जो है इंटरव्यू में 16 सितंबर को उप रोजगार कार्यालय अंब में जो है 11 बजे से पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगली वैकेंसी की बात करें तो अगली वैकेंसी जो है S J B N limited की तरफ से जारी की गई है। इनकी तरफ से जो है टोटल 29 वैकेंसीज आउट की गई है, जिसमें कि फील्ड इंजीनियर्स की वैकेंसीज आउट की गई है। सबसे पहली जो वैकेंसी है वो इलेक्ट्रिकल सिविल के लिए है, सेकंड जो है ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए रहेगी, तीसरी जो है फाइनेंस के लिए रहेगी, चौथी जो वैकेंसी है इनकी तरफ से वो इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सिविल के कैंडिडेट्स के लिए रहेगी।
इसके जो फॉर्म है वो 25 सितंबर से जो है फिल होने स्टार्ट होंगे और 15 अक्टूबर जो है इनके लिए लास्ट डेट रहेगी। इसकी जानकारी भी आप कंप्लीट हमारे फेसबुक पेज से ले सकते हैं। इस वीडियो में जो है हम लोग आपके साथ सिर्फ प्रेस रिलीज जारी कर शेयर कर रहे हैं ताकि आपको जो है सिर्फ जो जॉब इस वक्त ओपनिंग हुई है उनकी अपडेट मिल सके। अगली जो नोटिफिकेशन है ये C R I S central research institution of Kasauli की तरफ से जारी की गई है। इनकी तरफ से जो है दो लेबोरेटरी टेक्नीशियन की पोस्टें फिल करी जा रही है, जिसको अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 25 सितंबर 2023 रखी गई है। अधिक जानकारी के लिए आप इनके दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या फिर इनकी official website W W W dot C R I Kasauli dot nic dot in पर जो है विजिट कर सकते हैं। अगली वैकेंसी की बात करें तो सेंट एडवर्ड स्कूल शिमला की तरफ से जो है वैकेंसीज आउट की गई है, जिसमें कि पीजीटी, टीजीटी और नर्सरी टीचर की वैकेंसी आउट की गई है। डायरेक्ट इंटरव्यू के माध्यम से वैकेंसी फिल की जाएगी। तीस सितंबर को जो है इनके जो इंटरव्यू है वो रखे गए हैं। अधिक जानकारी के लिए इनके दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर इन्हें कॉन्टैक्ट करें। और दोस्तों एक खुशखबरी हिमाचल प्रदेश के एस्पिरेंट के लिए ये भी है कि पुलिस विभाग की तरफ से हिमाचल प्रदेश में पिछले कल कैबिनेट में जो है 1226 भर्तियों को मंजूरी मिल गई है। तो ये 1226 भर्तियां जो है बहुत ही जल्द अब पुलिस की हिमाचल प्रदेश में भरी जाएगी। तो जितने भी एस्पिरेंट हैं वो अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें, क्योंकि कभी भी जो है ये वैकेंसीज हिमाचल प्रदेश में आउट हो सकती है। अगली जॉब अपडेट की बात करें तो अगला जॉब अपडेट जो है college of horticulture and forestry Nauni Nauni की तरफ से जो इनकी ब्रांच है एक हमीरपुर नेरी में, वहाँ से आउट की गई है। नेरी में जो है वोकल इंटरव्यू होगी वो लाइफ स्टॉक मैनेजमेंट की एक पोस्ट के लिए और एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की एक पोस्ट के लिए इंटरव्यू होगी। और ये जो इंटरव्यू होगी 16 सितंबर 2023 को 11 बजे से कंडक्ट करवाई जाएगी। इसमें जो है आपको एक हज़ार रुपया जो है पर लेक्चर के हिसाब से दिए जाएंगे और मैक्सिमम आपके जो है तीन हज़ार रुपये जो है पर डे के हिसाब से आपको मिलेंगे। तो ये एक अपडेट था हमारे पास। अगली वैकेंसी की बात करें तो अगली वैकेंसी जो है S I S security private limited Bilaspur की तरफ से जारी की गई है। इसमें जी इनकी तरफ से वोकल इंटरव्यू जो है बंजार और कुल्लू में जो है स्थित करवाया जा रहा है। हंड्रेड पोस्टें जो केवल पुरुषों के लिए इसकी तरफ से भरी जाएगी। सतारह हज़ार से उन्नीस हज़ार इनको मासिक वेतन दिया जाएगा। बद्दी नालागढ़ परवाणु चंडीगढ़ में इनकी पोस्टिंग रहेगी। तो इंटरव्यू जो है इसके लिए पंद्रह सितंबर को साढ़े दस बजे रो, रोजगार उप रोजगार कार्यालय बंजार में और सोलह सितंबर को जो है जिला रोजगार कार्यालय कुल्लू में आयोजित करवाया जाएगा। तो जो भी इंटरेस्टेड का कैंडिडेट है वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगली वैकेंसी की बात करें तो टोटल तेरह पोस्टें जो है एम्स बिलासपुर की तरफ से जारी की गई है। नौ सितंबर का ये नोटिफिकेशन रहेगी, जिसको कि आप बाईस सितंबर तक के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो है डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के लिए जो है सीनियर रेजिडेंस की पोस्ट के लिए जो है आवेदन मांगे जा रहे हैं।
लास्ट अपडेट की तरफ चलें तो ये लास्ट अपडेट जो है एचपी कॉलेज ऑफ एजुकेशन की तरफ से जारी किया गया है। इनकी तरफ से जो है एप्लीकेशन असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट के लिए जो है इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत, कॉमर्स की पोस्ट के लिए मांगी गई है, जिसमें कि qualification experience as per HP university norms, NCTE और यूजीसी नॉर्म्स रहेगा। इसको जो है आप 20 सितंबर से पहले पहले अप्लाई कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए इनके दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे इन्हें कॉन्टैक्ट करें। तो दोस्तों, अगर आपको भी ऐसे डेली जॉब से रिलेटेड अपडेट चाहिए तो आप हमें Facebook page Himindia education पे, YouTube channel Himindia education पे, Telegram channel Himindia education पे फॉलो कर सकते हैं। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर जरूर करें ताकि सभी के पास जो है इस जॉब की अपडेट पहुंच सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching Himindia education.